कि है कि हलो एब्रीवन मैं हूँ आश्रीश पाल और आप सब का स्वागत है मेरे यूटूब चेनल दाइस्टडी वेव में आज हम देखेंगे सेल से सेल के कुछ महत्मुन कोश्चन और जानेंगे उनके आंसर्स को तो यह इस सीरीज का पार्ट फोर है ठीक है दोस्तों तो इ लिए स्टार्ट करते हैं एटीपी पहला कोश्चन है एटीपी का निर्मान किसके द्वारा होता है एटीपी का निर्मान किसके द्वारा होता है एटीपी का निर्मान किसके द्वारा होता है माइटो कॉंट्रिया पर्ण हरित राइबू सोम्स या गॉल जी ठीक है तो आंस कोशिका जिल्ली किसकी बनी होती है प्रोटीन एवं लिपिट की प्रोटीन एवं लिपिड एवं कम मात्रा में डीने कार्बो हाइड्रेट्स और प्रोटीन और सेलुलोज तो आंसर होगा प्रोटीन और लिपिड की जो प्लाजमा जिल्ली या कोशिका जिल्ली हर कोशिका की बाहे आवरन होता है जो इसके अंतरगत जो भी चारू और माध्यम से इसको अलग करती है यह वसा एवं प्रोटीन से बनी होती है और कुश की अंतरवस्तू की सुरक्षा के लिए एक भौत की रोध प्रदान करती है चींगे दोस्तों नेक्स कोशन है नेक्स कोशन है प्रोकेरियोटिक जीयों की में सबसे शुक्ष्म कोश रचना है जिवानों की विशानों की राइजोबियम की या माइकोप्लाजमा की तो आंसर होगा इसका माइकोप्लाजमा की चींगे फूर्थ नंबर इसका आंसर है माइकोप्लाजमा की मा ऑक्सीजन के भी विना भी रह सकती है, और इसका जो व्यास होता है, 0.15 से लेके 0.3 माइक्रों तक होता है नेक्स कोशन है, जीवन की उतपति किस काल में हुई प्रोटियोरिजिक, मेशोजोईग, पेलियोजोईग या प्री केर्बियन, तो प्री कैम्बियन काल में इसके उत्पत्ति हुई है Next question है, कोशिका जिल्ली किसकी बनी हो दार्विन ने जीवजातियों की उत्पत्ति किसके द्वारा बताईए डार्विन ने जीव जात्व की प्रत्तिक चैन के द्वारा बताई है प्रसंकरन के द्वारा प्राकरतिक चैन के द्वारा उत्परिवर्दन या उपारजित द्वारा तो इसने बताई है प्रत्तूत किया है उन्हें ने बताया है कि प्राकरतिक चुनाव द्वारा जात्व की उत्वत्ती होती है नेक्स कोशन है अनुवांसिकी का नियंतरन किसके द्वारा किया जाता है अनुवांसिकी का नियंतरन किसके द्वारा किया जाता है DNA द्वारा RNA द्वारा सभी जीयों में DNA और कुछ में RNA तो आंसर होगा सभी जीयों में DNA और कुछ में RNA ठीक है दोस्तों नेक्स कूशन है निम लिखित में से कौन सा निम लिखित में से कौन सा प्रत्वी पर जीवन की विकास संबंदित नहीं है ठीक है कौन इसको बताना है कौन संबंदित नहीं है चार्ज डार्विन, मौर्गन, लेमार्क और वाक में ठिक तो इसका अंसर होगा मौर्गन इस काञ्सर मरवचार्षा दार्वे लेमांग और वाक में जीवन के विकास के कार संबन्दित हैं जबकि जो मौरगन है वो अनुवान drama सफिकी के संबन्दित हैं यह किसे हैं अनुवान शिकी जीवों की प्रतिक कम वर्ग या आयतन संख्या कहलाती है गनातु जन संख्या जीव संख्या गनातु या जीव संख्या व्रत्ती तो यह कहलाती है जीव संख्या गनातु ठीक है जीव संख्या गनातु नेक्स कोशन है प्री केरियोटिक कोशिका में अनुपस्थित होता है प्री केरियोटिक कोशिका में क्या अनुपस्थित होता है क इसमें कई कोशिकांग भी अनुपस्तित रहते हैं जैसे कि प्लोरोफास्ट हो गया लाइजुसूम हो गया गौलजी बाड़ी और माइटो कॉंट्रिया ठीक नेक्स कोशन है डीने में चार प्रकार के नुकलोटाइट पाए जाते हैं यह हैं तो यह हैं यह आपको पता ही थाइमीन, गुवानीन और साइटोसीन अप्सन नंबर 4 नेक्स्ट है मेंडल से प्राभाविता नियम के अनुसार मेंडल नहीं जो नियम दिया था उसका नियम के अनुसार संतानुम पस्तित कारकों में जोड़े एक कारक नर और दूसरा मादा से आता है युगमोक के निर् थाइन के समय दोनों कारक प्रतक हो जाते हैं जीवों के गुण या लक्षण एक दूसरे को प्राभावित नहीं करते हैं प्रतम पीड़ी में केवल प्राभावी गुण ही दिखाई देते हैं तो आंसर हो जाएगा पहला ठीक है मेंडल के प्रश्ताविता नियम के अनुसा आपको समझ है 81 question है DNA के purine में nitrogen चारकों का सही युग है ठीक है हमको यहाँ पर सही युग में बताना है तो adenine guanine, guanine cytosine, cytosine thymine और thymine uracil तो answer होगा adenine guanine ठीक है adenine guanine next question है नेम लिखित में से किसे कोशिका का उर्जा केंदर कहा जाता है तो आमको पता है कि उर्जा केंदर किसे कहा जाता है वो है mitochondria ठीक है दोस्तों तांसर क्या हो जाएगा mitochondria next question है कुछ डाइनासोर के पर थे या दपीवे उड़ नहीं पाते थे परनतों पक्षियों के पर होते हैं जो उड़ने में किसाहता करते हैं विकास के संदर्व में इसका अर्थ यहा है कि सरीस्रपों और पक्षियों के बीच कोई विकास संबंदित नहीं है दोनों ही जीओ पर समझात अंगे सरीस्रपों का विकास पक्षियों से हुआ है और पक्षियों का विकास सरीस्रप से हुआ है तो इसका अंसर होगा 4 पक्षियों का विकास सरीस्रपों से हुआ है के नेक्स कुशेन है निम्लिकित में से कीज कोशी का अंग को यू कैरियूटिक कोशीका के भीतर कोशी का माना चाता है। तो देखिए बहुत important question है तो यह है सूत्रकरणी का जिसवा आप mitochondria भी बोलते है गॉल्जी का या ग्लाइक्सोसोम तो आंसर है ग्लाइक्सोसोम ठीक है आंसर होगा आपका प्रोटीन्स तथा केंद्रक अमल थर्ड ठीक उसके बाद है कोशिका किसके कारण स्फित हो जाती है जीव द्रव कुंचन भही परासरन अन्तहा परासरन और विशरन ठीक है तो यह होती है अन्तहा-परासरन के कोशिका जिल्ली पाई जाती है कोशिका जिल्ली पाई जाती है पादप कोशिका में पादप कोशिका दोनों पादप कोशिका दोनों में नहीं तो पादप कोशिका और पादप कोशिका और पादप कोशिका दोनों में नहीं तो पादप कोशिका और पादप कोशिका और शादंडास है में यूगमकों में या यूगमक जनों में तो यह नहीं पाए जाते हैं यूगमकों में ठीक है यह यूगमकों में नहीं पाए जाते हैं अनुवांसिता की काई है अनुवांसिता की क्या इकाई है तो अनुवांसिता की क्या इकाई है केंद्रा गुणसूत्र क परावेशी समविस्ट अपवर्थी अभी चर्म कोशिका को कहते हैं ठीक है रंदरी रंदरी छिद्रकी परवेशी विशिष्ट अपवर्थी अभी चर्म कोशिका को क्या कहते हैं एपिथीलियम ठीक है एपिथीलियम कोशिका रक्षक कोशिका गौन कोशिका यह सहे कोशिका इसको कहा जाता है रक्षक कोशिका याद रखिए इसे क्या कहा जाएगा रक्षक कोशिका नेक्स है जीव एकक का पावर हाउस इन में से कहा जाता है तो यह कहा जाता है माइटो कॉंट्रिया को याद रखिए किसे कहा जाएगा माइटो कॉंट्रिया को इबार बार आता है द सूत्रकणी का एक जीवान भी कोशिका नहीं है नेक्स कोशन है जीवों में अत्यधिक विविदता का कारण है अनुकूलन सहभागीता उत्पारिवर्तन या बहुगुण सुत्रता तो आंसर होगा सहभागीता सहभागीता ही जीवों में अत्यधिक विविदता का कारण है तो दोस्तों ये थे कुछ इंपॉर्टन कोशन और उनके आंसर अगर आपको विडियो पसंद आया हो प्लीज लाइक करें सब्सक्राइब करें आपको विडियो देखें तो धन्यवाद जाहिए वंदेवाद